अबी को लगाता है मुझे मैसेज मिज रहे थी कि आवकारी विभाग में क्या हो गया एज बढ़ गए है क्या उसमें वड़ल गया है कि क्या उसमे ऑवकारी विभाग की ओफिशल जो है पीडियाफ है इस पर हम चर्चा करने बाले हैं इसके जाए कि या ₤ परिवर्तन हो गए हैं देखें पोष्ट की अगर मैं बात करूं तो पोष्ट जो है अभी कुछ दिन पहले आपने देखा था पहले लगभग 209 के आसपास पोष्ट थी जैसे बढ़ाकर लगभग 400 कर दिया गया था क्लियर है और इसके अलाबा आप जो परिवर्तन हुए हैं वो सारे हम डिसकस कर लेते हैं तो सबसे पहला परिवर्तन जो हुआ है आवकारी विवाग में खास तौर थे वो ये परिवर्तन हुआ है कि अब आपकी फॉर्म भरने की लाश्ट डेट थी 24 तारिक उसे बढ़ा कर अब 29 तारिक सीधे पांच दिन बढ़ा दिये गए हैं तो अब आप पांच दिन फॉर्म जादा भर सकते हैं अब सबार उटता है ये क्यों किया गया क्यों कि सामानेता ऐसा करता नहीं है पर टवारी में आप कभी नहीं सोचना कि आपकी फॉर्म डेट बढ़ेगी जैसे ही ये काफी इंपॉर्टेंट है एज लिमिट जो है वो अब बढ़ा दी गई है तो इस लिमिट यदि आप देखेंगे तो पहले जहां 33 वर्सी अब उसे बढ़ा कर 3 साल बढ़ा दी गई है तीन साल इस रिलेक्षेशन कर दिया गया है क्योंकि लगातार ये मांग उठ रही की कोविट के कारण देखकत हो गई है तो दो बड़े परिवर्तन जो है इस वेकेंसी में कर दिये गए है पहला परिवर्तन तो यह किया गया है पहला परिवर्तन जो है वो यह किया गया है कि आपकी फॉर्म भरने की डेट जो है वो भर दी गई है वो बढ़ा दी गई है और दूसरा जो परिवर्तन किया गया है वो यह है कि आप आप एज लिमिट जो है वो तीन साल बढ़ा दी गई है ओके उमीद है आप सारे चीज़े समझ गया होंगे इसी तरह के अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने हैं थांक यू फर वाचिंग गया है